ग्लोबल मंथन समाचार चैनल पर आपका स्वागत है। जोधपुर में बीच सड़क गुंडागर्दी का मामला सामने आया है। सवारियों के लिए टैक्सी ड्राइवर और उनके समर्थकों ने एक दूसरे पर हमला कर दिया। मामला इतना बढ़ गया कि बीच बचाव में पुलिस को आना पड़ा, लेकिन पुलिस के सामने ही हथियार निकाल हमला करने लगे। इतना ही नहीं, एक दूसरे पर पत्थरबाजी भी की। जोधपुर पाल बाईपास पर खराब ट्रैफिक व्यवस्था और अतिक्रमण का खामियाजा यहां से निकलने वाले राहगीरों को भुगतना पड़ रहा है। पिछले दो सप्ताह के अंदर यहां दो लोगों को जान से हाथ धोना पड़ा। इसके बावजूद भी इस सड़क की खराब व्यवस्था सुधारने के लिए नजर नहीं आ रही है। जोधपुर में जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के न्यू कैंपस ग्राउंड में बुधवार शाम क्रिकेट खेल रहे युवकों के बीच विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ गया देर रात दो बाइक को आग लगा दी गई। वहीं कई वाहनों में तोड़फोड़ भी की गई। जोधपुर शहर के ओसिया थाना क्षेत्र में हरिओम नगर में एक नाबालिग को उसके पड़ोस में रहने वाले रिश्ते में भाई ने बाल पकड़कर घसीटा और मारपीट की। बात केवल इतनी थी कि गलती से बकरी चचेरे भाई के खेत में घुस गई और इसी बात को लेकर पिटाई कर दी। इधर वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने लड़के के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। फरवरी महीने ने इस बार गर्मी के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। मार्च की शुरुआत हो चुकी है। इस महीने के दूसरे सप्ताह तक लोगों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ सकता है। दावा किया जा रहा है कि मार्च महीने में ही अप्रैल से मई जैसी हीटवेव चलेगी। पिछले तेरह साल में पांच बार पारा मार्च में चालीस के पार जा चुका है। आशंका जताई जा रही है कि इस साल मार्च भी तापमान चालीस को क्रॉस करेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नासिर और जुनैद के परिवार से मुलाकात कर आर्थिक मदद दी है। नासिर की पत्नी और एक गोद ली बच्ची को एक से एक लाख रुपए कैश और चार से चार लाख की एफ डी की घोषणा की है। वहीं जुनैद की पत्नी और छह बच्चों के लिए प्रत्येक को एक से एक लाख कैश व चार से चार लाख की एफ डी का ऐलान किया गया है। इस तरह नासिर के परिवार को दस लाख व जुनैद के परिवार को पैंतीस लाख की आर्थिक मदद दी गई है। बैंकिंग क्षेत्र में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने पाँच सौ पदों पर वैकेंसी निकली है। इसके तहत ऑल इंडिया में एक्विजिशन ऑफिसर के पदों पर भर्ती की जाएंगी। इसके लिए इक्कीस से अट्ठाईस साल तक की उम्र के ग्रेजुएट उम्मीदवार बैंक ऑफ बड़ौदा की official website bank of Baroda dot in पर जाकर चौदह मार्च तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। उम्मीदवारों का फाइनल सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा।
जमेर में एक महिला ने अपने पति के सामने फंदा लगा सुसाइड कर लिया। बात इतनी थी कि शादी के बाद से दोनों के कोई संतान नहीं थी। इसी बात को लेकर उसके साथ मारपीट की जाती और सास ससुर ताने देते थे। इसी से परेशान होकर जान दे दी। मामला शहर के रामगंज थाना क्षेत्र के दौराई क्षेत्र का है। घटना बुधवार दोपहर दो बजे की बताई जा रही है। सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची थी। वहीं गुरुवार को महिला के परिजनों की ओर से रामगंज थाने में पति समेत सास ससुर के खिलाफ शिकायत दी है। राजस्थान सरकार ने राजस्थान राज्य वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड का गठन कर दिया है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग ने वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड के गठन के आदेश जारी कर दिए हैं। बोर्ड में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के साथ सात मेंबर होंगे। वीर तेजा कल्याण बोर्ड किसान समाज की हालत का जायजा लेने और प्रमाणित सर्वे रिपोर्ट के आधार पर किसान वर्ग के पिछड़ेपन को दूर करने के उपाय सुझाएगा। अलवर शहर से सत्तर किलोमीटर दूर खेड़ली कस्बे में बुधवार रात आठ बजे कार में बैठे एक फैक्ट्री मालिक और एक आड़ती अनाज व्यापारी को चार बदमाशों ने किडनैप कर लिया। खेड़ली के इंडस्ट्रियल एरिया में चंद्रा एग्रो सीड्स कंपनी के मालिक चंद्रप्रकाश अग्रवाल को बदमाशों ने उन्हीं की कार में किडनैप कर लिया। प्रदेश में बढ़ रहे गैंगवार को देखते हुए अब सरकार सख्ती करने के मूड में है। इन बड़े अपराधियों से निपटने के लिए सरकार महाराष्ट्र के MCOCA Maharashtra control of organised crime की तर्ज पर कड़ा कानून ला रही है। इसी कानून की तर्ज पर राजस्थान में क्राइम फैलाने वाले बड़े बदमाशों पर Rajasthan control of organised crime लाया जा रहा है। जयपुर कोटा हाईवे पर खड़े कंटेनर में वैन जा घुसी। वैन में सवार ड्राइवर सहित चार लोगों की मौत हो गई। सभी खाटू श्याम दरबार से दर्शन कर लौट रहे थे। गुरुवार सुबह करीब साढ़े चार बजे टोंक जिले के घाट इलाके में हादसा हुआ। बताया जाता है कि वैन ड्राइवर को झपकी आ गई थी। उधर से गुजर रहे लोगों ने काफी मशक्कत के बाद फंसे लोगों को बाहर निकाला। मृतकों में पति पत्नी शामिल है। नागौर पुलिस ने नाबालिग लड़की के अपहरण के मामले का खुलासा करते हुए लड़की को दस्तयाब करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। जिले की कुचेरा थाना पुलिस की ओर से ये कार्रवाई की गई। पूर्वोत्तर के तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव में वोटों की गिनती जारी है। त्रिपुरा और नगालैंड में भाजपा की वापसी तय हो गई है। मेघालय में मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा की एन पी पी सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। ज्यादातर सीटों पर रिजल्ट आ गए हैं और कई पर राजनीतिक दलों ने बढ़त बना ली है। दोनों आधार पर जो तस्वीर सामने आ रही है उसके मुताबिक नगालैंड में भाजपा गठबंधन को छत्तीस और त्रिपुरा में चौंतीस सीटें मिल रही है। मेघालय में एन पी पी के खाते में अभी पच्चीस सीटें आ रही हैं।
हाथरस गैंगरेप कांड में गुरुवार को ढाई साल बाद S C S T court ने फैसला सुनाया है। कोर्ट ने चार आरोपियों में से सिर्फ एक संदीप ठाकुर को दोषी माना है, जबकि तीन आरोपियों लवकुश सिंह, रामू सिंह और रवि सिंह को बरी कर दिया।
चार लोगों के बारे में जो अभियुक्त हैं उनके बारे में डिसीजन आया है। जी। एक अभियुक्त को दोषी मान लिया है और तीन लोगों को बरी कर दिया है और जो एक दोषी है उसे आजीवन कारावास।
बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के भाई शालिग्राम गर्ग उर्फ सौरभ को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने उसे कोर्ट में पेश कर न्यायिक हिरासत की मांग की है। आरोपी शालिग्राम जेल जाएगा या नहीं, इस पर कोर्ट का फैसला कुछ ही देर में सामने आ जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को ऐतिहासिक फैसला सुनाया। कोर्ट ने आदेश दिया कि पी एम, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और सी जे आई का पैनल इनकी नियुक्ति करेगा। पहले सिर्फ केंद्र सरकार इनका चयन करती थी। नई दिल्ली की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में अब विरोध प्रदर्शन, धरना करने वाले स्टूडेंट को बीस हजार रुपये जुर्माना देना होगा। किसी भी तरह की हिंसा करने पर तीस हजार रुपये तक जुर्माना लगाया जा सकता है या एडमिशन रद्द किया जा सकता है। यूनिवर्सिटी ने विरोध प्रदर्शनों को रोकने के लिए नई गाइडलाइन बनाई है। नासा के स्पेसएक्स क्रू छह मिशन की सफल लॉन्चिंग हुई। स्पेसएक्स फॉल्कन नौ रॉकेट ड्रैगन एंडेवर ने अमेरिका में फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर नंबर उनतालीस से गुरुवार देर रात एक बजकर पैंतालीस मिनट बजे भारतीय समयानुसार गुरुवार दोपहर को करीब बारह बजकर पंद्रह मिनट बजे लॉन्च होगा। स्पेसएक्स का फॉल्कन नौ रॉकेट चार अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इस पहुंचाएगा। यह एलन मस्क के स्पेसएक्स की छठी ऑपरेशनल क्रू फ्लाइट है। इसमें नासा के दो, रूस के एक और यू ए ई का एक अंतरिक्ष यात्री शामिल है। एक्टर और कॉमेडियन कपिल शर्मा इन दिनों अपनी फिल्म ज्विगाटो को लेकर बेहद सुर्खियों में है। बुधवार को मेकर्स ने मुंबई में फिल्म का ट्रेलर लॉन्च किया। इस बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज्विगाटो की डायरेक्टर नंदिता दास और कपिल शर्मा ने फिल्म से जुड़े कई दिलचस्प किस्से शेयर किए। सुपरस्टार शाहरुख खान की पत्नी गौरी खान कानूनी पचड़े में फंस गई है। दरअसल एक शख्स ने गौरी खान समेत तीन लोगों के खिलाफ लखनऊ में एफ आई आर दर्ज करवाई है। गौरी के खिलाफ ये केस I P C की धारा चार सौ नौ के तहत दर्ज किया गया है। अगर आप दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी वीडियो शेयर करें। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।